नमस्कार। कोई नया कार्य स्टार्ट करना चाहते हो, दिमाग में बिल्कुल एक नया आइडिया है, नया स्टार्टअप आया, लेकिन वो कार्य थोड़ा सा लोअर लेवल का है और उसे करने में आपको बेइज्जती फील होती है, आपको शर्म फील होती है। एक बात ध्यान रखना, आप शुरुआत में कोई भी कार्य करोगे ना आप लिटिल लेवल से, बेइज्जती तो होगी आपकी। बिना बेइज्जती से कोई कार्य स्टार्ट नहीं होता है। और जब कार्य टॉप पर पहुंचता है, जब कार्य सफल होता है ना, तब आपको इज्जत मिलती है, तब आपको फेम मिलती है, तब आपको रेस्पेक्ट मिलती है। तो बेइज्जती होने से मत डरना, क्योंकि शुरुआत में आप इतिहास उठाकर देख ले, जिस जिस व्यक्ति ने जीरो से शुरुआत हुई की ना, उसकी बेइज्जती हुई, लेकिन जैसे जैसे वह सफल होता गया उसकी इज्जत बढ़ती गई, उसकी रेस्पेक्ट बढ़ती गई और उसका मान सम्मान बढ़ता गया। आजकल के स्टूडेंट अच्छी अच्छी डिग्री लेते हैं, बहुत सारा पैसा खर्च करते हैं डिग्री लेने में, और फिर उनकी इच्छा क्या होती है? वाइट कॉलर जॉब, मतलब ऐसी जॉब मिले सुबह दस से ऑफिस जाए, शाम को पाँच बजे घर आ जाए। हर स्टूडेंट, हर युवा की आज यही ख्वाहिश है, यही चाहत है। और जब वो जॉब नहीं मिलती है तो फ्रस्ट्रेशन होती है, निराशा होती है, मन में दुख होता है और अपने आप में गिल्टी फील होती है कि मैंने पढ़ाई क्यों की। आज की अपनी शिक्षा पद्धति ऐसी हो गई। लेकिन साथ में यह एक बात भी याद रखना कि बड़े-बड़े बिजनेसमैन हुए, बड़े-बड़े कोई सक्सेसफुल लोग हुए, तो उन्होंने शून्य से शुरुआत की। शुरुआत में उनकी भी बेइज्जती हुई, लेकिन जब सक्सेस हुए तो उनका मान सम्मान, ध्यान रखना कि बेइज्जती पहले आती है, इज्जत बाद में आती है। पहले तो आपकी बेइज्जती होगी। अभी हाल ही में लेटेस्ट एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, प्रफुल्ल कुमार, एमपी के रहने वाले, एमबीए चाय वाला नाम तो सुना होगा आपने। एमबीए करना चाहते थे, तीन बार केट का एग्जाम दिया, सफल नहीं हुए। तो फिर क्या हुआ, आईआईएम अहमदाबाद के सामने एक चाय का ठेला लगाया। देख लो आप, लोगों ने कितने ताने कसे, परिवार में लोगों ने कितने ताने कसे, चाय का ठेला लगाया, चाय वाला बन गया, एक चाय की लारी लगाई कॉलेज के सामने, कितनी बेइज्जती हुई।
प्रफुल्ल कुमार गुट गुट के मरा, कितनी बेइज्जती हुई। उसने पहले अपनी बेइज्जती कराई, लेकिन उसके मन में था जोश था, जुनून था और कुछ करने का जज्बा था कि आज मेरी बेइज्जती हो रही ना, कल यही लोग मेरी प्रशंसा करेंगे और मेरी इज्जत करेंगे। और आज, आज क्या है, एमबीए चाय वाला एक टॉप लेवल की फ्रेंचाइजी बन चुकी है ऑल ओवर इंडिया में। और आज प्रफुल्ल कुमार लाखों में नहीं, करोड़ों में नहीं, अरबों में खेल रहे हैं, एक चाय की वजह से। अगर वो शुरुआत में इज्जत को रोते हैं कि लोग मुझे क्या कहेंगे, मेरी इज्जत का क्या होगा, तो क्या आज वो उस लेवल पर पहुंच पाते? क्या वो आज टॉप पर पहुंच पाते अगर ये सोचते कि लोग मुझे बेइज्जत कर रहे हैं, लोग मेरी इज्जत नहीं कर रहे? उन्होंने अपनी इज्जत को नहीं देखा, उन्होंने अपने काम को देखना, अपने पैशन को देखा। तो आपके दिमाग में कुछ गुड आइडिया है, भले ही आपके पास अच्छी डिग्री है, लेकिन अगर आपके पास कुछ स्टार्टअप है, कुछ नया आइडिया है, वो बिल्कुल जीरो से स्टार्ट हो रहा है, तो आप शर्म ना करें। आप यह मत देखें यार मेरे पास इतनी अच्छी डिग्री, मैं छोटा सा वर्क करूंगा, लोग क्या कहेंगे। लोगों का काम है कहने दीजिए। शुरुआत में आपकी बेइज्जती होगी, लेकिन जब आप सक्सेस हो गए ना, तो यही लोग आपके आगे पीछे घूमेंगे, आपकी प्रशंसा करते हुए नहीं थकेंगे। तो ध्यान रखना कि ये सत्य सनातन और रूल्स और नियम है प्रकृति का कि पहले आपकी बेइज्जती होगी, फिर आपके पीछे पीछे इज्जत आएगी, आप सफल होंगे। दशरथ मांझी, नाम सुना होगा आपने, कितनी बार न्यूज़पेपर टीवी चैनलों पर आया दशरथ मांझी। जब वो पहाड़ को तोड़ रहा था तो लोगों ने उसको पागल कहा, सनकी कहा, बेवकूफ कहा और कितनी बेइज्जती की उसकी। लेकिन जब उसने पहाड़ को तोड़ दिया, उसके बाद क्या हुआ, उसको तरह तरह के सम्मान मिले। वही टीवी चैनल आके उनका इंटरव्यू लेने लगे, उस, उनको इज्जत देने लगे, सरकार ने उनको इज्जत दी। कितने उनके ऊपर उपन्यास लिख चुके हैं और उनकी कहानी आज बच्चों को पढ़ाई जा रही है। तो जब मन में कुछ करने का जज्बा हो तो मत देखना कि लोग मेरी क्या कहेंगे। अगर आपकी बेइज्जती होती है तो होने दो। शुरुआत में तो बेइज्जती होगी, शुरुआत में आपको इज्जत नहीं मिलेगी, किसी भी कार्य में हो, कोई सा भी कार्य हो। लेकिन जब आप टॉप पे पहुंचोगे ना, तो वही बेइज्जती करने वाले, वही आपकी खिल्ली उड़ाने वाले, वही आपका अपमान करने वाले आपके पीछे हाथ जोड़कर खड़े रहेंगे और आपको इज्जत देते नहीं थकेंगे। तो सबसे बड़ा नियम जान लेना इस सृष्टि का, इस दुनिया का, आप कोई सा भी काम स्टार्ट करना, शुरुआत में आपको बेइज्जती मिलेगी, लेकिन जब आप सक्सेस हो जाएगा ना, तब लोग आपकी इज्जत देने लग जाएंगे, लोग आपके पीछे खड़े होने लग जाएंगे, लोग आपकी प्रशंसा करते हुए नहीं थकेंगे।